आज का डिजिटल युग जहां एक तरफ हमारे जीवन को आसान और सुविधाजनक बना रहा है, वहीं दूसरी ओर साइबर अपराधों का खतरा तेजी से बढ़ता जा रहा है। देश भर में साइबर ठग नए नए तरीकों से मासूम लोगों को शिकार बना रहे हैं और आपकी एक छोटी सी गलती आपकी मेहनत की पूरी कमाई को मिनटों में छीन सकती है। जी हाँ, खासकर OTP यानी कि One Time Password. ये फ्रॉड के मामलों में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है, जहां ठग आपकी निजी जानकारी का फायदा उठाकर आपके बैंक खातों को खाली कर देते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि OTP फ्रॉड क्या है और ये होता कैसे है, तो आपको बता दें कि OTP एक बार इस्तेमाल किया जाने वाला पासवर्ड है जो बैंकिंग और अन्य महत्वपूर्ण कार्यों के लिए सुरक्षा सुनिश्चित करता है। हालांकि साइबर ठग इसे चुराकर बैंक खाते से पैसे निकाल लेते हैं। ठग अक्सर फोन कॉल, ईमेल या मैसेज के जरिए आपको भ्रमित कर OTP मांग लेते हैं और फिर उसे आपके बैंक खाते में अनधिकृत लेन देन के लिए इस्तेमाल करते हैं। ठग अक्सर आपको फोन कॉल या मैसेज भेजकर यह विश्वास दिलाते हैं कि आपकी जानकारी किसी आवश्यक प्रक्रिया के लिए जरूरी है। वो आपको किसी लिंक पर क्लिक करने या फॉर्म भरने को कहते हैं, जिससे आपका OTP चुरा लिया जाता है। और हाल ही में eSIM स्कैम के जरिए भी ठगी का मामला सामने आया है, जिसमें ठग आपके नंबर को क्लोन कर लेते हैं और आपका OTP प्राप्त कर बैंक खाते को खाली कर देते हैं। जी हाँ, हाल ही में नोएडा की एक महिला eSIM स्कैम का शिकार बनी, जहां ठगों ने उनके बैंक खाते से 27 लाख रुपए निकाल लिए। ठगों ने न केवल उसके बैंक खाते से पैसे ट्रांसफर किए, बल्कि उसके फिक्स्ड डिपॉजिट को तोड़ा और उसके नाम पर पर्सनल लोन भी लिया। इस बढ़ती समस्या को गंभीरता से लेते हुए भारतीय सरकार की एजेंसी CERT-in यानी कि Indian computer emergency response team ने पूर्व में ट्विटर प्लेटफॉर्म पर कुछ महत्वपूर्ण सुरक्षा उपाय साझा किए हैं, जिनसे लोग OTP फ्रॉड से बच सकते हैं। OTP फ्रॉड से बचने के छह अहम उपाय हैं। सबसे पहले तो आप किसी भी अनजान व्यक्ति या स्रोत से आए OTP को शेयर ना करें। केवल उन लेन देन के लिए OTP का उपयोग करें जिन्हें आपने खुद ही अधिकृत किया हो। दूसरा ये कि ईमेल या मैसेज में आए संदिग्ध लिंक पर क्लिक ना करें। बैंकों या संगठनों द्वारा आए किसी संदेश की वैधता की जांच आधिकारिक वेबसाइट या हेल्पलाइन नंबर पर करें। ऑनलाइन बैंकिंग के लिए केवल H T T P S dot slash slash और लॉक आइकन वाली वेबसाइट पर ही अपने विवरण दर्ज करें। यह वेबसाइट की सुरक्षा का संकेत है। अपने फोन और कंप्यूटर पर एंटीवायरस सॉफ्टवेयर को हमेशा अपडेट रखें और नियमित रूप से स्कैन करें। पुराना सॉफ्टवेयर साइबर अपराधियों के लिए आसान निशाना होता है। cyberfraud के खतरों के बारे में अपने परिवार और दोस्तों को जरूर सूचित करें ताकि वे भी सतर्क रहें और इनसे बच सकें। अगर आपको संदेह है कि आपका OTP चोरी हो गया है तो तुरंत अपने बैंक से संपर्क करें और घटना की सूचना दें।
आपको बता दें कि cyberfraud से बचने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है सतर्क रहना। अगर आप भी ऐसे साइबर अपराधियों के निशाने पर नहीं आना चाहते तो CERT-in द्वारा दिए गए सुरक्षा उपायों को ध्यान में रखें और सतर्क रहें। इससे आप अपनी व्यक्तिगत और वित्तीय जानकारी को सुरक्षित रख सकते हैं और साइबर ठगों के जाल से बचे रह सकते हैं।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.